Hello friends, welcome back to my another video. तो गाइज आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, अगर आप Bank of India में अपना kyc कराना चाहते हैं या फिर kyc update कराना चाहते हैं, उसके लिए जो फॉर्म दिया जाता है उस फॉर्म को कैसे फिल करें। तो गाइज चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो गाइज आपको यहाँ पे कस्टमर आईडी डाल देना है। आपको जो bank से पासबुक दिया गया है उस पासबुक में आपको कस्टमर आईडी मिल जाएगा, वहाँ पे देख के आपको यहाँ पे डाल देना है। नेक्स्ट आप यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं अकाउंट नंबर। आपका जो पासबुक है उसमें आपको अकाउंट नंबर मिल जाएगा जो कि पंद्रह डिजिट का रहता है, उसे देख के आपको यहाँ पे डाल देना है। नेक्स्ट आप यहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं ब्रांच नाम। आपका ब्रांच जिस जगह पर है उस जगह का नाम अगर आपका यहाँ पे खाली है तो आपको लिख देना है। नेक्स्ट आप यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं please fill this form in block letters, यानी आपको यहाँ पे जितना भी भर देना है ना आपको ब्लॉक लेटर में यानी बड़े बड़े अक्षरों में लिख देना है। तो नेक्स्ट यहाँ पे आता है टाइटल ऑफ अकाउंट। आपका अकाउंट अगर सेविंग अकाउंट है तो आपको यहाँ पे लिख देना है सेविंग अकाउंट। अगर आपका करंट अकाउंट है तो आपको यहाँ पे लिख देना है करंट अकाउंट। तो ये नंबर पे आप लिखा हुआ देख सकते हैं आइडेंटिफाई डिटेल्स। तो आइडेंटिफाई डिटेल्स में सबसे पहले आपको यहाँ पे डाल देना है फर्स्ट नेम, आपका जो नाम है यहाँ पे डाल देना है। अगर आपका नाम सोनू कुमार है तो आपको खाली सोनू यहाँ पे डाल देना है। अगर आपका नाम मोहित अग्रवाल है तो खाली आपको मोहित यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद सेकेंड अकाउंट होल्डर, अगर आपका जॉइंट अकाउंट है तो बाकी लोगों का नाम भी यहाँ पे इसी तरह से लिख देना है। नेक्स्ट आप यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं फादर्स नेम या फिर हस्बैंड्स नेम। आप चाहे तो यहाँ पे आपका फादर्स नेम डाल सकते हैं। अगर आप शादीशुदा औरत है तो आपका हस्बैंड्स का नाम भी यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आपका जॉइंट अकाउंट है तो बाकी लोगों का भी नाम इसी तरह से डाल देना है। नेक्स्ट आप यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं सर नेम, यानी आपका जो लास्ट नेम है यहाँ पे डाल देना है। अगर आपका नाम सोनू कुमार है तो आपको यहाँ पे खाली कुमार लिख देना है। अगर आपका नाम मोहित अग्रवाल है तो आपको खाली यहाँ पे अग्रवाल लिख देना है। नेक्स्ट यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, आपका जन्मतिथि यहाँ पे लिख देना है। अगर आपका जॉइंट अकाउंट है तो बाकी लोगों का भी जन्मतिथि यहाँ पे लिख देना है। नेक्स्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं पैन नंबर, तो आपका जो पैन कार्ड का नंबर है उसको देख के यहाँ पे डाल देना है। नेक्स्ट यहाँ पे नेशनलिटी, अगर अगर आप इंडिया से ही हो तो आपको इन इंडियन पे यहाँ पे टिक लगा देना है। अगर आप बाहर कंट्री से हो लेकिन इंडिया पे आके रहते हो तो आपको अदर्स पे टिक लगा देना है। तो यहाँ पे भी इसी तरह का अगर आपका जॉइंट अकाउंट है तो बाकी लोगों का भी इसी तरह से टिक लगा देना है। नेक्स्ट यहाँ पे स्टेटस आप देख सकते हैं, अगर आप रेसिडेंट इंडिविजुअल हो तो यहाँ पे टिक लगा दे, अगर आप नॉन रेसिडेंट हो तो यहाँ पे टिक लगा देना है। नेक्स्ट आप यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं पैन कार्ड नंबर, तो आपको यहाँ पे जो फिर से पैन कार्ड नंबर यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपका आधार कार्ड नंबर यहाँ पे डाल देना है। आपका आधार नंबर, आधार कार्ड के ऊपर जो लिखा हुआ देख सकते हैं वो नंबर को आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आप यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं in absence of PAN please submit form sixty और sixty one as the case may be. अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, bank से आपको एक फॉर्म लेना पड़ेगा जिसका नाम है फॉर्म सिक्सटी। तो अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तभी आपको फॉर्म सिक्सटी भर के इसके साथ जमा कर देना है। उसके बाद आप थोड़ा सा नीचे चले आएंगे, यहाँ पे आप लिखा हुआ देख सकते हैं proof of identity to be submitted by the customer. तो यहाँ पे जितना ऑप्शन दिया गया है इनमें से आपके पास जो डॉक्यूमेंट्स है उस पर टिक लगा देना है और उसका जेरोक्स को भी आपको इस फॉर्म के साथ जमा करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं Passport का ऑप्शन है, PAN card, voter ID card, driving licence card, उसके बाद आप यहाँ पे फोटो क्रेडिट कार्ड। तो इनमें से आपके पास जो है उस पर टिक लगाना है और उसका जेरोक्स कॉपी आपको जमा कर देना है। तो चलिए मेरे मेरे पास यहाँ पे पैन कार्ड है तो मैं यहाँ पे पैन कार्ड पर टिक लगा दिया हूँ। उसके बाद आप नीचे यहाँ पे देख सकते हैं एड्रेस ऑफ कोरस्पोंडेंस। अभी आप फिलहाल जिस जगह पे रहते हो उस उस जगह का एड्रेस आपको यहाँ पे भर देना है। तो एड्रेस आपको यहाँ पे भर देने के बाद उसके बाद आप यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं स्टेट का नाम यहाँ पे डालेंगे, काउंट्री का नाम यहाँ पे डालेंगे, आपका पोस्टल कोड यानी आपका जो पिन कोड रहता है पोस्ट ऑफिस का उसको यहाँ पे डाल देना है। नेक्स्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉन्टैक्ट डिटेल्स। तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर दे ही देना है, मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो डाल दीजिए, अगर ईमेल आईडी नहीं है तो इसको खाली भी छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं proof of address to be provided by the customer. आपको जो यहाँ पे एड्रेस प्रूफ के लिए यहाँ पे जो है जितना ऑप्शन दिया गया है उनमें से जो है आपके पास उस पर टिक लगाना है एड्रेस प्रूफ के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन है, तो ऑप्शन में से यहाँ पे अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आधार कार्ड पर टिक लगा दे और उसका जेरोक्स कॉपी आप यहाँ पे दे सकते हैं, जो कि एड्रेस प्रूफ का काम आता है। उसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो है परमानेंट एड्रेस, तो आपको जो है परमानेंट एड्रेस यहाँ पे डाल देना है। ये जो एड्रेस है आप आधार कार्ड में भी देख के डाल सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो ग्रॉस एनुअल इनकम डिटेल्स, तो आपको सालाना कितना इनकम आता है वो आपको यहाँ पे टिक लगाना है। ऑप्शन है एक लाख से ऊपर, ऑप्शन है एक लाख से पाँच लाख के बीच में, तो आपका जितना इनकम है उस पर आपको टिक लगा देना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ये नंबर पे टू का ये नंबर ऑक्यूपेशन डिटेल्स, यानी आप क्या काम करते हो उसका डिटेल्स आपको यहाँ पे भर देना है। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है private sector, public sector, government sector, business करते हो अगर आप प्रोफेशनल वगैरह एग्रीकल्चर करते हो, अगर आप हाउस वाइफ हो या फिर स्टूडेंट हो तो आप जो हो उस पर टिक लगाना है। तो यहाँ पे मैं बिजनेसमैन पे टिक लगा दिया हूँ। उसके बाद अभी यहाँ पे जो बिन नंबर का जो ऑप्शन है ये एडिशनल है, आप नहीं भी दे सकते हो इसको। नेक्स्ट आप यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं डिक्लेरेशन। ये जो डिक्लेरेशन है इसको आप अच्छे से पढ़ेंगे समझेंगे। उसके बाद आपका यहाँ पे एक पासपोर्ट साइज फोटोकॉपी चिपका देंगे। अगर आपका जॉइंट अकाउंट है तो बाकी लोगों का भी फोटोकॉपी इसी तरह से यहाँ पे चिपका देना है। उसके बाद आपका प्लेस का नाम यहाँ पे डालेंगे, यानी आप जिस जगह पे रहते हो उस प्लेस का नाम यहाँ पे डालेंगे और जिस दिन आप इस फॉर्म को जमा करने जा रहे हो उस डेट को यहाँ पे डालेंगे। नेक्स्ट आपको यहाँ पे एक सिग्नेचर कर देना है। अगर आपका जॉइंट अकाउंट है तो बाकी लोगों का भी सिग्नेचर यहाँ पे कर देना जरूरी है। तो गाइस इसके बाद आपको एक पान पैन कार्ड का जेरोक्स कॉपी और आधार कार्ड का जेरोक्स कॉपी लेके और इस फॉर्म के साथ आप बैंक में जमा कर देंगे तो आपका जो kyc हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। उम्मीद है गाइस वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you guys.